हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I just hope कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो अब भी हो रहा है सुबह के सात और मैं हूं नीलोफर, आप देख रहे हैं Mrs Hussain. तो गाइस आज मैं एक अलग तरीके से cake बनाने वाली हूँ। ये रही आयत। आयत हाय बोल रही थी, बट मैंने वो वॉइस म्यूट कर दिया क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चिक चिक थी पंख फ़ैन की आवाज़ से। मोंटी आयत दोनों बोल रहा था कि लाइक करो लाइक करो। सो गाइस आज मैं जो गांव में कुछ लोग जो गांव से बिलोंग करते हैं उसके पास है ना आ, cake बनाने के लिए काफ़ी चीज़ अवेलेबल नहीं होता है, जैसे कि मिक्सचर मशीन, फिर क्या बोलता है आपका, जैसे कि cake मोल्ड नहीं होता है उसके पास, या फिर और भी बहुत कुछ नहीं होता है। ठीक है, तो चलिए आज बहुत सिंपल तरीके से मैं बताऊंगी कि एक आपको पतीला या फिर डेगची वगैरह ले लें और एक जो है जिससे दाल आप घोटते हैं आप उसको लाइक chitka बोल सकते हैं। सो मैं आज उसी से cake बनाने वाली हूँ। आयत हल्ला कर रही है। सो गाइस प्लीज़ आयत की आवाज़ को थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई पहले ही चढ़ा रखी है, इस तरीके का एक स्टैंड दे रखा है। अगर आपके पास स्टैंड अवेलेबल ना हो तो छोटी वाली कटोरी होती है ना, उसे पलटा के आप यूज़ कर लें। हमारे पास थी तो मैंने यहाँ पर कर लिया है। अब चलिए यहाँ पर मैंने एक ले लिया है जिसमें मैं चावल बनाती हूँ वो पतीला, और ये पर जिस पे मैं दाल जिससे लगाती हूँ वो वाला ले लिया है मैंने chitka. यहाँ पर मैंने लिया है चार केला। केले को इस तरीके से पहले छील लूँगी और इस तरीके से तोड़ तोड़ के आपको इसमें ऐड करना है। और यहाँ पर मैंने लिया है चुनिया केला, आप चाहो तो वो जो ग्रीन वाला आता है वो भी ले सकते हो। यहाँ पर मैंने चारों केले ऐड कर दिए हैं। अब मेज़रमेंट मैं गिलास से लूँगी ताकि आपको इजीली घर पे मिल जाए। ये रहा गिलास, इससे मैंने हाफ गिलास चीनी लिया है। और इस तरीके से जिस तरीके से आप दाल बनाते हैं उसी तरीके से आपको इसके र, इसे रगड़ना है ताकि वो चीनी जो है इसमें मेल्ट हो जाए और चीनी नहीं रहे खड़ा, ताकि आपको दिक्कत ना हो, आपका cake ख़राब ना बने। यहाँ पर हमारा हो गया है, देख सकते कुछ इस तरीके का है। इसी गिलास से फिर मैं ले रही हूँ हाफ ग्लास दूध, और बॉयल करके ठंडा किया हुआ दूध मैंने लिया हुआ है। इसे भी डाल के इस तरीके से मिक्स करूँगी, अच्छे से मिला लूँगी। और गाइस मैंने गिलास से इसलिए मेज़रमेंट बताया हुआ क्योंकि गांव में सबके पास बर्तन अवेलेबल नहीं होता है हर साइज़ का, तो मैं गिलास से और चम्मच से ही मेज़रमेंट बताऊंगी ताकि वो हर किसी के घर में मिलता है। यहाँ पर मैं यूज़ करी फॉर्चून ऑयल चार चम्मच। आप जो चम्मच आपके घर में यूज़ होता है टीस्पून, उससे ही आप यूज़ ले सकते हो। इस तरीके से मैंने ले लिया है। फिर इसे भी मैं मिक्स करूंगी। ये एक मिक्सर का काम कर रहा है, जो कि आपके पास मिक्सर अगर नहीं है तो आप घर पे इस तरीके से आराम से बना सकते हो। फिर यहाँ पर मैंने उसी चम्मच से लिया है दो चम्मच बेकिंग सोडा।
सॉरी बेकिंग पाउडर। और बेकिंग पाउडर इस तरीके का मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा। यहाँ पर फिर मैंने लिया एक चम्मच बेकिंग सोडा, और ये बेकिंग सोडा तो आपको कहीं भी मिल जाता है। ये मैंने ले रही हूँ दो चम्मच कोको पाउडर, सॉरी एक चम्मच। अगर आपके पास कोको पाउडर अवेलेबल नहीं हो, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली आता है, तो आप एक डायरी मिल्क चॉकलेट भी यूज़ कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पर मैंने लिया एक कप भर के मैदा, उसी ग्लास में भर के लिया है, और थोड़ा-थोड़ा करके मिक्स करते जाएंगे और इस तरीके से चलाते जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हो बैटर हमारा तैयार हो गया है। यहाँ पर मैंने लिया है न्यूज़पेपर, जो कि हर किसी के घर पे अवेलेबल होता है, सो इसे मैंने अच्छे से ले लिया। इस तरीके से कैंची के हेल्प से इस कटोरे के साइज़ का मैं काट लूँगी। जो मैंने कटोरा लिया हुआ है बड़ा साइज़ का, उसी के साइज़ से मैं काट लूँगी। इसे अच्छे से कट करना है, राउंड शेप में मैं कर लूँगी इसे, और इस तरीके से कैंची की हेल्प से। और मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा हो गया था, सो इसे मैं और थोड़ा छोटा कर लेती हूँ। यहाँ पर हमारा हो गया है, कुछ इस तरीके का कट गया है। न्यूज़पेपर से भी आप cake बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं चिपकता है, कुछ भी नहीं होता। फिर इस बर्तन पे जो कटोरा मैंने लिया था, इस पे मैंने फॉर्चून ऑयल अप्लाई किया है, थोड़ा सा आप लेके लगा लें अच्छे से। फिर यहाँ पर मैंने पेपर चिपका दिया, न्यूज़पेपर, इस पर भी थोड़ा सा ऑयल डाल के इस तरीके से पेपर को अच्छे से चिपका लेंगे, ताकि गाइस इसमें cake जो है वो बैटर चिपके नहीं और cake ख़राब नहीं बने। फिर यहाँ पर मैं जो है सारा बैटर इसमें डाल दूँगी अच्छे से। यहाँ पर देख सकते हो हमारा ढल गया। अब इसे अच्छे से ठोक देना ताकि इसके अंदर जो एयर बबल्स ना बने, और इस तरीके से मैंने कर लिया है। उसके बाद गाइस यहाँ पर मैंने लिया एक ओरियो बिस्किट पैकेट। आप चाहो तो कोई और बिस्किट भी चॉकलेट फ्लेवर का ले सकते हो। इसका क्रीम मैं हटा दे रही हूँ। अब मैं इसे हाथ से अच्छे से मैश कर लूँगी और cake को डेकोरेट कर दूँगी इसी बिस्किट से इस तरीके से, क्योंकि मैं हमारा cake का भी कलर सेम सेम आएगा पकने के बाद। तो यहाँ पर मैंने वो कर लिया। उसके बाद अच्छे से और एक बिस्किट को चूर के मैं इसमें अच्छे से डेकोरेट करूँगी ताकि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखे। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से कुछ कर लिया है, आप देख सकते हो। और गाइस अगर आपके पास कोई भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो, जैसे कि बादाम वगैरह, तो वो भी आप डाल सकते हो। यहाँ पर मैंने लिया है चार पांच बादाम और उसे भी मैं इस तरीके से छुरी की हेल्प से काट ले रही हूँ। और इस तरीके से काट के यहाँ पर हमारा देख सकते हो किस तरीके का, इसे भी मैं इससे डेकोरेट करने के लिए यूज़ कर रही हूँ इस तरीके से। और इसे पूरे को अच्छे से अप्लाई करने के बाद आपको टैप टैप ज़रूर करना है, ताकि उससे क्या होता है कि वो जो आप जो बादाम यूज़ कर रहे हो वो उसमें अच्छे से बैठ जाएगा। सो गाइस हमारा यहाँ पर हो गया है cake पकने को रेडी। तो चलिए यहाँ पर पतीला हमारा गर्म हो गया था। अब यहाँ पर मैं ढक्कन निकाल ले रही हूँ इस तरीके से। और यहाँ पर देख सकते हो इस पर मैं आराम से cake को रख दूँगी और cake को बिल्कुल बराबर रखें ताकि आपका cake ख़राब ना बने। सो चलिए 45 मिनट बाद देखते हैं।
सो गाइस 45 मिनट हमारा हो चुका है। अब देखते हैं cake हमारा पक चुका होगा। मैंने गैस ऑलरेडी ऑफ़ कर रखा है। गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखना है आपको गाइस, ये बात मैं बताना भूल गई थी। गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखना है और आप आधे घंटे 45 मिनट के लिए उसे बिल्कुल ना खोलें। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा cake कितना अच्छा बन गया है। अब इसे मैं ठंडा होने देती हूँ, उसके बाद आपको दिखाऊंगी। पहले एक बार चेक करके दिखा दे रही हूँ कि हमारा cake तैयार हो गया। आपको कैसे चेक करना है, इस पर छुरी या कोई तिनका वगैरह डाल के देखो, इसमें बिल्कुल नहीं लगा है, इसका मतलब हमारा cake तैयार हो गया। चलिए ठंडा होने के बाद दिखाती हूँ। सो गाइस ये रहा हमारा cake जो कि आप देख सकते हो। यहाँ मैं प्लेट पे पहले उसे पलट दे रही हूँ, इसका जो पेपर है वो निकाल दे रही हूँ। उसके बाद आपको कट करके भी मैं दिखाऊंगी कितना ज़्यादा फ्लफी बना है और कितना ज़्यादा टेस्टी बना है। मार्केट में जो आप क्रिसमस वगैरह में ख़रीदने जाते हो बहुत पैसा लग जाता है गाइस, बहुत कम में आपका ये cake तैयार हो जाएगा घर पे। तो यहाँ पर मैं पेपर इस तरीके से आराम से निकाल दे रही हूँ, आप देख सकते हो। और मेरे घर पे बच्चे को cake बहुत ज़्यादा पसंद है, मोंटी आयत को, तो मैं हमेशा बनाती रहती हूँ। जब तक मैं मेकअप वीडियो नहीं डाल रही हूँ गाइस, जब तक ये लॉकडाउन पूरी तरह से कम नहीं हो जा रहा है, ख़त्म नहीं हो जा रहा है, तब तक मैं ये कुकिंग का वीडियो ही डालूँगी अपने चैनल पे। सो I just hope कि आप लोग को ये सब वीडियो अच्छा लग रहा होगा और आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएँ, बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में। सो आप इसे मैं पलट के दिखा दे रही हूँ, देख सकते हो हमारा cake कुछ इस तरीके का बना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है। मैं कट करके दिखा रही हूँ आपको, ये देख सकते हो। अब मैं दिखा रही हूँ गाइस इसका ये पीस निकाल के, देखो कितना ज़्यादा फ्लफी बना है, कितना फूल गया है cake, देख सकते हो। तो गाइस खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। सो आज के लिए इतना ही था। Thank you so much for watching this video. Bye.